इसका रिएक्टर शाफ्ट हाइड्रोलिक्स का पीछे का हाइड्रोलिक्स आर्म और ये रिएक्टर शाफ्ट का पूरा ही जॉब करना पड़ेगा, ठीक है। ये देख सकते हैं पूरी तरह से एकदम किस तरह से चल रहा था। और इसमें ज़्यादातर गलती क्या होता है इस तरह से होने का प्रॉब्लम, ये कटता क्यों है जल्दी, ठीक है। ये कटने का मेन प्रॉब्लम ज़्यादातर होता है क्या, ये लोअर लिंक नीचे दिखाइए, ये देख सकते हैं लोअर लिंक हमेशा के लिए ड्राइवर या चालक या किसान भाई के हैं, मालिक के हैं, ऑनर के हैं ट्रैक्टर का, लगा के चलते हैं, ठीक है, बिना मतलब का भी। अगर आपको खेत में जुताई नहीं करना है भाई तो इसको लगा के मत चलिए। ऑन रोड ट्रैक्टर को चलना है तो इसका क्या काम है, ऑन रोड में लोअर लिंक का कोई काम नहीं है, तो बिना मतलब का इसको लगा के चलते हैं। ये देख सकते हैं इस ट्रैक्टर में भी लगा हुआ है, ठीक है। और इसी के कारण से क्या होता है, हर समय जब जर्क ऑन रोड ट्रैक्टर चलता है तो जर्क करते रहता है, और जर्क करते करते ये बिना मतलब का इस तरह से इस पर झटके आता रहता है, जिसके कारण से इसका बूश, स्पेसर और इसका तीत रिएक्टर शाफ्ट, ये जो सेक्टर शाफ्ट है ना, इसका तीत, हाइड्रोलिक्स आर्म का तीत, ठीक है, ये कटने का चांस और कटता भी है, इसी के कारण से बनता है कि बिना मतलब का लोअर लिंक लगा के चलाते रहते हैं। अगर आपको खेतों में जुताई करना है तब तो लोअर लिंक का ज़रूरत है, लेकिन अगर ऑन रोड पे चल रहे हैं तो इसमें कोई इसका रोल नहीं होता है लोअर लिंक का, ठीक है। आप ट्रॉली में चल रहे हैं, ईंट में, बालू में, ठीक है, तो उसमें लोअर लिंक का क्या ज़रूरत है, बिना मतलब का इसे निकाल देने में कोई ज़्यादा खास इसमें मेहनत नहीं है, इसको निकाल दीजिए जब रोड पे चलते हैं तो, और जब आपको जुताई करना है तो लगा लीजिए, ठीक है। ये इस तरह से प्रॉब्लम हो जाता है इसी के कारण से, मेन वजह इसका यही है। और दूसरा है कि उससे हाइड्रोलिक्स का लिंकेज लीवर भी ख़राब होता है जल्दी, ठीक है। जब ये चलता है तो लोअर लिंक इस तरह से जर्क करता है ऑन रोड के ऊपर, तो ये तो गया ही, इसका बूस गया, सेक्टर शाफ्ट का तीथ गया, हाइड्रोलिक्स आर्म का तीथ गया, उसके साथ साथ अंदर इसका रेम सिलेंडर से इसका लिंकेज अंदर की ओर जुड़ा हुआ है, हाइड्रोलिक्स लीवर लिंक्स भी जुड़ा हुआ है बहुत सारा, ठीक है, उसके ऊपर भी झटका आता है, जिसके कारण से इसका हाइड्रोलिक्स लीवर का बैंड होना, पिन घिसावट होना, उसमें क्लियरेंस ज़्यादा आना, इसका रेम सिलेंडर का झटका के कारण से ख़राब होना, रेम सिलेंडर के ऊपर झटका आना, बिना मतलब बिना फजूल का खर्च आता है, ठीक है। तो ये देख सकते हैं, कैमरा नज़दीक लेके आइए, इसको दिखाइए, ये देख सकते हैं इस तरह से पूरी तरह से एकदम डांस कर रहा है। ये कितना ज़्यादा मात्रा में इसमें घिसावट हुआ है और ये ज़्यादातर लोअर लिंक के कारण ही हुआ है, ठीक है, ये देख सकते हैं। तो इसके लिए तो हमें हाइड्रोलिक्स को तो डाउन करना होगा, तो इसको खोल लेते हैं और उसके बाद इसको डाउन करने के बाद इसका स्पेसर बूश और इसका जो कंडीशन है, हाइड्रोलिक्स आर्म तीथ, सेक्टर शाफ्ट तीथ, ये सारा कंडीशन को दिखाते हैं पार्ट्स का कि क्या कंडीशन है। तो तब तक आप लोग वीडियो में बने रहें।
तो इसका हाइड्रोलिक हाउसिंग को हमने डाउन कर लिया है पूरी तरह से, हाउसिंग को देख सकते हैं।
इधर से इसका अंदर से सेक्टर शाफ्ट को भी बाहर निकाल लिया है, हाइड्रोलिक सेक्टर शाफ्ट, और इसका ये प्लंजर अंदर में ही पड़ा हुआ है, ठीक है। इसका सेंटर बोल्ट खोलना होता है यहाँ का चौदह एम एम का, और उसके बाद ये बाहर आ जाता है सेक्टर शाफ्ट। और इसका जो हमने पोजीशन पहले दिखाया था आप लोगों को कि कितना इसमें प्लेइंग था, ठीक है, इसमें बहुत ज़्यादा लूजपन था इसका हाइड्रोलिक्स आर्म और सेक्टर शाफ्ट में, तो ये पूरी तरह से देख सकते हैं बाहर निकाल लिए हैं। और इसमें जो प्लेइंग था ये इसका सेक्टर शाफ्ट और इसका हाइड्रोलिक्स आर्म तीथ में, ये दोनों का तीथ घिसा हुआ है, जिसके कारण से इस तरह से प्रॉब्लम हुआ, ठीक है, कि प्लेइंग बहुत ज़्यादा था इसमें। और इसका मेन वजह जो था इसमें प्लेइंग आने का, ज़्यादातर ट्रैक्टर तो ऐसे चलेगा तो इसका तो घिसावट स्वाभाविक है, घिसावट तो होगा ही, लेकिन इसका जो लोअर लिंक हमने दिखाया था कि ऑन रोड पे ट्रैक्टर चलने के बाद भी इसमें लोअर लिंक लगा हुआ है। जिस ट्रैक्टर में भी अगर ऑन रोड ट्रैक्टर चल रहा है और लोअर लिंक लगा के चला रहे हैं तो इसमें होता क्या है कि जितने भी रोड का जर्क आता है, जिससे कि लोअर लिंक के हिलने से डुलने से उसमें झटका आने से इसमें भी हर समय झटका आते रहता है, ठीक है। इसके कारण से ये क्या होता है, इसका तीत धीरे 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 घिसने लगता है और ये जल्दी ख़राब भी हो जाता है, ठीक है। तो इसका जो पोजीशन है उसके हिसाब से इसे तो चेंज ही करेंगे, इसका सेक्टर शाफ्ट भी और इसका हाइड्रोलिक्स आर्म दोनों तरफ का एल एच और आर एच लेफ्ट राइट दोनों, ठीक है। और अभी इसका हम पोजीशन भी दिखाते हैं आप लोगों को, तो यहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। ये देखिए कितना प्लेइंग है इसमें, पहले भी दिखाया था आप लोगों को प्लेइंग। ये दोनों आर्म को देखिएगा, लेफ्ट और राइट कितना ज़्यादा प्लेइंग है। ये देख सकते हैं यहाँ साइड से बहुत ज़्यादा प्लेइंग है, ठीक है। और ये प्लेइंग होने का मेन वजह है लोअर लिंक चल, लगा के चलाते रहना रोड के ऊपर भी। खेत में तो जुताई हो रहा तो ठीक है, लेकिन रोड पे इसका कोई लोअर लिंक लगा के चलाने का कोई रोल नहीं रहता, कोई काम नहीं रहता, ठीक है। ये बिना मतलब का ये देख सकते हैं इसका तीत पूरी तरह से घिस कर कितना पतला हो गया, ठीक है। और ये सेक्टर शाफ्ट का भी, और ये न्यू मॉडल का है हाइड्रोलिक्स आर्म, और इसका स्पेसर बुश ओरिंग सील भी। इससे पहले जो पुराने मॉडल का ओल्ड मॉडल में आता था उसमें बड़ा छोटा दो ओरिंग आता था, ठीक है, एक साइड ये साइड में और एक राइट, लेफ्ट राइट में दोनों साइड में एक एक ओरिंग लगा दिया जाता था, ठीक है। लेकिन इसमें एक इसमें एक छोटा सा स्पेसर में एक ओरिंग, बॉडी पे एक ओरिंग, दो ओरिंग एक साइड, ठीक है, दो ओरिंग ये दूसरे साइड, चार ओरिंग, ठीक है, इसमें सेट होता है। और चारों का साइज भी अलग अलग होता है। इसका देख सकते हैं ये स्पेसर बुश, इसमें भी हल्का सा प्लेइंग है, तो ये भी प्लेइंग नहीं होना चाहिए, ठीक है, बिल्कुल एकदम फ्री होना चाहिए, जीरो जीरो शाफ्ट के अंदर बिल्कुल इस तरह से एकदम जीरो जीरो होना चाहिए। इसे भी चेंज करेंगे। उसके बाद ये दूसरे साइड में इसका भी सेक्टर शाफ्ट का देख सकते हैं तीत, हाइड्रोलिक्स आर्म का तीत घिसा हुआ है। और इसमें भी दो साइज का ओरिंग है, ये बॉडी के अंदर यहाँ पे एक सील ओरिंग लगेगा, दूसरा बॉडी के बाहर में भी, ठीक है। और ये दोनों का साइज भी अलग अलग है। और ये इसका स्पेसर है, ये इस तरह से बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए प्लेइंग, बिल्कुल ये जीरो जीरो होना चाहिए, ठीक है। तो ये स्पेसर को भी चेंज करेंगे और ये पूरी कंप्लीट ये सेक्टर शाफ्ट को भी चेंज ही करेंगे, ठीक है। सेक्टर शाफ्ट, बड़ा वाला स्पेसर, ये दोनों, उसके बाद ये दूसरे साइड वाला, ये दोनों दोनों आर्म बाहर, ठीक है।
और इसका बॉडी में, इसका भी बॉडी में चेक कर लेंगे तो जो नया वाला आएगा वो कंप्लीट आ जाएगा, ठीक है। ऐसे भी इसमें बिल्कुल एकदम जीरो जीरो है, यहाँ पे देख सकते हैं ये बूश बिल्कुल जीरो जीरो है, ठीक है। नया वाला आया बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। दूसरे साइड में ये दूसरे साइड में भी बॉडी में ये देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट है। और नया जब लगेगा तो ये बिल्कुल प्लेइंग समाप्त हो जाएगा। तो ये सारे पार्ट्सों को जो अभी हमने दिखाया, ये सेक्टर शाफ्ट हो गया, इसका बूश हो गया, स्पेसर हो गया, रिंग सील हो गया, हाइड्रोलिक्स आर्म हो गया, ठीक है। ये सारे पार्ट्स को बिल्कुल ही कंप्लीट चेंज करेंगे, ठीक है। तो इसका पार्ट्स आता है, उसके बाद हम फिर से इसको फिटिंग करेंगे एक एक करके ये सारे पार्ट्सों को। तब तक के लिए आप लोग वीडियो में बने रहें।
तो इसका जो स्पेयर पार्ट था जो ख़राब था, जो जो पार्ट्स को हमें बदलना था, ये हाइड्रोलिक्स आर्म और सेक्टर शाफ्ट, उसको हमने बाज़ार से मार्केट से अभी नया मंगवा लिए है, ठीक है। और अभी सारा पार्ट्स का हम प्राइस और पार्ट नंबर भी दिखाएंगे और इसे असेंबल भी करेंगे, ठीक है। तो यहाँ ये देख सकते हैं ये स्पेसर बूश,
जो कि इसका पार्ट नंबर देख ही रहे हैं दस चौबीस चौंसठ चालीस पॉइंट नौ, दो सौ बयालीस रुपया का इसका प्राइस है, ठीक है। उसके बाद दूसरा वाला बूश स्पेसर दस चौवालीस तिरपन साठ, ठीक है, और इसका प्राइस भी देख रहे हैं दो सौ निन्यानवे रुपया है, ये भी चेंज करना है। उसके बाद ये छोटा वाला स्पेसर, इसका पार्ट नंबर दस चौवालीस तिरपन पचास, ये देख सकते हैं इसका प्राइस एक सौ चौंसठ रुपया, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट अगला स्पेसर है जो बूश, इसका तो पार्ट नंबर घिसा हुआ है लेकिन D one triple zero five eight four zero nine है, ठीक है, दो सौ सतहत्तर रुपया इसका भी प्राइस है। इसका जो सील लगेगा जो बताए थे नया मॉडल वाला, वो देख सकते हैं ये है इसका सील, ये और पार्ट नंबर है इसका ये D nine three six triple zero nine four zero point nine seal O-ring, ठीक है, दो सौ बीस रुपया का पूरा सेट है। और डाउन कीजिए कैमरा। नेक्स्ट पार्ट है जो इसमें एल एच, ये देख सकते हैं एल एच का hydraulics arm L H side का है, इसका पार्ट नंबर दस छत्तीस उनहत्तर डबल जीरो, ठीक है। Arm hydraulic lift R H है, राइट साइड का है, सत्ताईस सौ सत्तर रुपया इसका प्राइस है। और इसको अभी हम बाहर निकाल ही लेते हैं, ठीक है, दिखाते जाते हैं आप लोग को पार्ट्स और निकालते जाते हैं एक एक करके। देख सकते हैं राइट साइड का, और इस पर भी राइट लिखा हुआ है, ये राइट साइड का, ठीक है। उसके बाद सेक्टर शाफ्ट, इसका भी प्राइस दिखाते हैं आप लोगों को। ये देख सकते हैं पार्ट नंबर दस छत्तीस अड़सठ नब्बे शाफ्ट सेरेड hydraulic lift, और प्राइस तीन हज़ार पंद्रह रुपया। ये ये दिखाई दे रहा है ना, ठीक है। उसके बाद में एल एच साइड का इधर पड़ा हुआ है, इसका भी प्राइस दिखाते हैं। ये देख सकते हैं डी दस ये मिटा हुआ है, ठीक है, लेकिन इसका सत्ताईस सौ सत्तर रुपया प्राइस है। लेफ्ट साइड का ये है, राइट साइड वाला वो दिखाया है, लेफ्ट का है, ठीक है। तो बाकी अब हमें असेंबल करना है इसे, ठीक है। तो किस तरह से असेंबल करना है एक एक करके इसमें आप लोगों को दिखाते हैं। तो ये सब सारे स्पेसर को हम बाहर निकाल लेते हैं, ठीक है। ये हो गया, ये हो गया, और तीसरा इसमें है,
ये हो गया और चौथा ये हो गया। सारे इसका जो बूश है स्पेसर, उसको पहले बाहर निकाल लेते हैं, ठीक है। ये निकाल लिए सारे स्पेसर को, ठीक है। उसके बाद असेंबल करेंगे एक एक करके। तो इसे इस तरह से असेंबल करना है, ये देख सकते हैं। और इसमें एक पॉइंट बना हुआ है, ये देख सकते हैं। और इसमें बोल्ट लगता है, लॉक बोल्ट, जो कि ये इसमें जाकर इसे लॉक करता है, ठीक है। पहले बूश को चेक कर लेंगे एक बार, एकदम बिल्कुल इस तरह से होना चाहिए, देख सकते हैं एकदम से सेम सेम होना चाहिए इसमें, ठीक है। देखिए ये देख सकते हैं बिल्कुल एकदम इस तरह से जीरो जीरो, इसमें थोड़ा भी कटी हल्का भी प्ले इस तरह से नहीं है, ठीक है। और ये दूसरा वाला दूसरा साइड के ये है, इसे भी एक बार चेक कर लेते हैं पहले। देख सकते हैं ये बिल्कुल भी प्ले नहीं है। तो हम इसे असेंबल करेंगे एक एक करके। तो थोड़ा सा इसमें ऑयल भी लगा लेंगे ट्रैक्टर शाफ्ट में इस तरह से, और ये इसी तरह से लगेगा, ठीक है। मोटा वाला बूश इधर और पतला वाला स्पेसर साइड इधर, और यहाँ से इसे इसमें बूश को लगा लिए, ठीक है। और उसके बाद ये सेक्टर शाफ्ट को यहाँ लगा लेंगे इस तरह से। और यहाँ इसका जो पॉइंट है वो इसका प्लंजर से पॉइंट मैच होना चाहिए, सीध में आना चाहिए, ठीक है। उसमें भी मोटा घाट बना हुआ है, बिल्कुल मोटा घाट उसके सामने आना चाहिए, नहीं तो ये सेंटर नहीं आ पाएगा। जब तक ये घाट आता नहीं है पूरी तरह से तब तक ये आराम से जाएगा नहीं, ठीक है। इसमें चौड़ा घाट देता है कंपनी, उसमें मैच करना होता है। यहाँ देख सकते हैं, तो यहाँ ये सेंटर ले लिया है, ठीक है। इस तरह से देखिए, जब सेंटर में आएगा चौड़ा वाला घाट ना इसमें प्लंजर में, तो अपने आप वो सेंटर आ जाता है, ठीक है। उसमें कोई परेशानी नहीं होता, आराम से चल जाता है। ये देखिए, ये देख सकते हैं, ये आपको हॉल नज़र आ रहा होगा, ये देख सकते हैं यहाँ पे ये पिन का सेंटर आ गया है, ठीक है। ये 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 पूरा सेंटर आया हुआ है, ठीक है। अब हम इसका बोल्ट को लगाएंगे, ये चौदह एम एम का बोल्ट, इससे इसको पहले लॉक ही कर लेते हैं, ठीक है, तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, इधर उधर सेंटर नहीं होगा।
इसे चौदह एम एम से स्पेशल गोटी से इसे टाइट कर लेते हैं। इसे फुल ही टाइट जब भी करेंगे तो फुल टाइट करना है, ठीक है, लूज नहीं होना चाहिए। टोचन कर लेंगे थोड़ा सा इसे स्पेशल से, इस तरह से फुल टाइट कर लिया। अब इसके बाद में ये साइड वाला यहाँ बूस, ये बूस को आराम से इस तरह से बैठा लेंगे बॉडी में, ठीक है। ये भी आसानी से बैठता है, इसमें कोई ज़्यादा परेशानी नहीं होता है, ठीक है। ये दूसरा वाला, ये स्पेशल को भी इस तरह से आसानी से बैठा लेना है, ठीक है, बॉडी में। देख सकते हैं कितना आसानी से चला गया, ठीक है। इसके बाद ये सील को बैठा लेंगे, इसका जो चारों सील है इसको लगा लेंगे। और ये दो लॉक दिया था, बोल्ट का लॉक, तो उसे लगाते समय टाइट करना होगा लगाकर। ये सील देख सकते हैं चार पीस है, ठीक है। और ये चारों का साइज, ये चारों का साइज अलग अलग है। इसको पहले बैठा लेते हैं स्पेसर में। ये बड़ा वाला ये इसमें नज़र आता है ना, ये बड़ा वाला इसमें बड़ा में लगा लेना है इस तरह से। ये बिल्कुल आसानी से बैठता है, इसमें कोई परेशानी नहीं होता है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि बहुत मोटा कड़ा है। ये बैठ गया बिल्कुल आसानी से। अब इसके अंदर बॉडी का, तो ये बॉडी वाला ये देख सकते हैं ये है, इसको भी इस तरह से अंदर बॉडी में बैठा लेंगे। ये बैठ गया, दिखाई देता होगा वीडियो में आप लोग को। ये सील सील रिंग बैठ गया और ये बॉडी में भी बैठ गया। अब उसके बाद ये दूसरा वाला, ये बड़ा वाला, और इसमें प्लेन है, ठीक है, ये बॉडी में ऊपर बैठेगा। और ये घाट टाइप का है, जो घाट बना हुआ है सील में, वो बॉडी के अंदर बैठेगा। तो इसको भी ऊपर बैठा लेंगे, ये भी आसानी से बैठता है, इसमें भी कोई परेशानी नहीं होता है। रिंग बिल्कुल मुलायम होता है, हार्ड नहीं होता है। और ये बॉडी में इसको हाथ से ही इस तरह से आराम आराम से चौकोर करके बैठाते जाना है। <coughs> तो ये बैठ गया आराम से, बॉडी में भी और बॉडी बॉडी के अंदर भी, ये देख सकते हैं दो रिंग, ठीक है। और इसमें भी बैठ गया, बॉडी में भी और बॉडी के अंदर भी। उसके बाद इसमें और कोई सील नहीं लगाना है, बस चार सील। और पहले जो पुराना वाला मॉडल आता था उसमें दो मोटा मोटा सील लग, लगता था, लेकिन इसमें चार। ये स्पेसर इस तरह से लगाना है। इसका बॉडी में जो बैठा हुआ है सील, ये अंदर की तरफ जाना चाहिए, ये बॉडी वाला पीछे। ऐसे भी लग जाएगा लेकिन ये उल्टा हो जाएगा, ठीक है। ये बॉडी वाला पीछे होना चाहिए, आगे नहीं, क्योंकि ये आगे रहेगा तो ये वाला सील फिर ये तीत पे आ जाएगा। ये चीज़ का ध्यान रखिएगा, ठीक है। ये सील को आना आगे जाना चाहिए सेक्टर शाफ्ट के साइज के फेस के बराबर में, ठीक है। जहाँ पे फेसिंग है ये सील को जाना चाहिए, इसलिए ये आगे की तरफ इस तरह रहेगा और ये पीछे। ये बॉडी में ऑयल को आने से रोकता है और ये शाफ्ट का ऑयल को लीकेज होने से रोकता है। तो इसे भी इस तरह से इसमें थोड़ा सा पहले ऑयल लगा लेते हैं, ठीक है। इसको इस तरह से ये भी आसानी से बैठता है, इसमें भी कोई ज़्यादा परेशानी नहीं होता है, ठीक है। ये भी सॉफ्ट होता है रिंग, और ये इस तरह से लगाकर, और थोड़ा सा रिंग में हल्का सा पकड़ हो सकता है, इसके कारण हल्का सा इसे झटका देना पड़ेगा जी। इस तरह से रिंग काटना नहीं चाहिए, ज़्यादा ज़बरदस्त झटका नहीं देना, हम बस हल्के हल्के देना है, ठीक है। और इस तरह से बैठा लेना है बस इसे इस तरह से पूरी तरह से देख सकते हैं बैठ गया। ये दूसरे साइड वाला भी, इसमें भी ऑयल लगाएंगे इस तरह से, अंदर वाला सील में, ऊपर वाला सील में, और यहाँ इस तरह से आराम से बैठाएंगे। और ये देखिए बिल्कुल आराम से चला गया। चलिए ये भी बैठ गया आराम से। ये हो गया काम कंप्लीट। अब इसके बाद में इसका आर्म को लगाना रह गया है, ठीक है। हाइड्रोलिक आर्म उसे भी लगा लेते हैं। और ये हाइड्रोलिक उल्टा है, ठीक है, ये उल्टा हुआ है, ये सीधा रहता है तो ये क्या होता है, लेफ्ट हो जाएगा और इधर राइट हो जाएगा, ठीक है। अभी हम इस तरह से खड़ा है, देख सकते हैं, ठीक है। तो ये राइट है और ये लेफ्ट है, लेकिन जब ये हाइड्रोलिक्स हाउसिंग को उल्टेंगे, यानी कि जब सीधा करेंगे तो सीधा ही तो असेंबल करेंगे, तो जब सीधा करेंगे तो ये वाला राइट में आ जाएगा और ये साइड का जो राइट है वो लेफ्ट में चला जाएगा। ये चीज़ को ध्यान रखिएगा, ये तो अपने आप फिट करते समय देखना है। तो इस पोजीशन में हम पहले क्या करेंगे, ये लगा लेंगे सबसे पहले ये लॉक को, हाइड्रोलिक्स लीवर लिंकेज को, जो सेंस वाला है लीवर, उसे यहाँ लगा लेते हैं।
से आसानी से लग जाता है, ठीक है। यहाँ से इसको थोड़ा सा इसका लीवर पलटा हुआ है, इसीलिए ये वाला लीवर इसको सीधा करके इस तरह से रखना है, ठीक है। और यहाँ ये आसानी से इस तरह से आ जाता है। और इसका पिन यही साइड से लगा लेंगे, ठीक है। ये लग गया। उसके बाद इसमें एक स्पेसर भी था, ये भी लग गया। और ये पिन लॉक, ये लॉक भी हो गया। तो यह काम तो कंप्लीट हो गया अंदर का लिंकेज वाला। अब बचा रह गया हाइड्रोलिक्स आर्म, ठीक है। तो ये साइड में हमें कौन सा लगाना है, ये उल्टा है, ठीक है। तो ये हो जाएगा लेफ्ट और ये हो जाएगा राइट, ठीक है। तो इसमें राइट वाला कौन है, ये है, ये देख सकते हैं आर लिखा हुआ है, ठीक है, ये राइट है। तो उससे पहले एक बार देख लीजिए, इसका सेक्टर शाफ्ट में कोई भी प्लेइंग नहीं है, ये देख सकते हैं। थोड़ा सा भी ये हिल नहीं रहा। और इसको भी बैठा लेते हैं अभी सेक्टर शाफ्ट को इस तरह से, इसका तीथ मैच करके। थोड़ा सा इसका तीथ देखना पड़ेगा सेंटर सीध में रखते हुए, क्योंकि ये बिल्कुल नया है, ठीक है। ये ये सेंटर आ गया, तो ये सेंटर जैसे ही आता है, ठीक है, एकदम बिल्कुल अपने आप चला जाएगा, इसमें कोई ज़्यादा परेशानी नहीं है। ये देख सकते हैं बैठ गया। अब लेफ्ट साइड का बैठा लेते हैं अभी, इस साइड आ जाइए आप, ये लेफ्ट साइड है, इसे भी इस तरह से घाट मिलाकर और बैठा लेना है। चौला वाला घाट है, देखिए नज़दीक दिखाइए, चौला वाला घाट है, इसमें भी चौला घाट है, तो दोनों को मैच करना है। ये देखिए मैच हो गया एक ही बार में। जब मैच हो जाएगा तो आराम से ही चला जाता है सेंटर में। ये नया लॉक बोल्ट वाला है और प्लेट तो ठीक है, तो दोनों प्लेट और बोल्ट को कस लेंगे दोनों साइड, किसी एक तरफ भी लग जाएगा, इसमें उल्टा सीधा नहीं रहता, कोई भी एक तरफ लगा सकते हैं। ये इस तरह से यहाँ देखिए इसमें ये सेक्टर शाफ्ट में भी हॉल बना हुआ है, ठीक है, दिखाई दे रहा होगा, ये हॉल है, इसमें ये मैच हो जाएगा। ये जाके लॉक, पत्ती लॉक इसमें सेंटर हो जाता है, इसी के सामने रख के इस तरह से, और ये आराम से ये बोल्ट को और इसे इस तरह से उन्नीस एम एम से टाइट कर लेंगे, सटा लेंगे। और इसको टाइट भी दोनों साइड का आर्म बोल्ट को लिमिट में करना है, ज़्यादा टाइट नहीं करना, नहीं तो ये जाम चलेगा, और जाम चलेगा तो उसका घिसावट भी, स्पेसर कटाई ज़्यादा होगा, स्पेसर भी घिसेगा। इतना करना है कि जितना हल्का सा लोड देने पे ये आराम ऊपर नीचे हो सके। अब दूसरा साइड भी लगा लेंगे, इसका भी लॉक बोल्ट वाला चेंज करेंगे। ये भी लॉक देख सकते हैं, इस तरह से लगा लेना है, ठीक है, ये हाँ। और इसमें भी ये सेंटर है, इसमें जाके ये लॉक मैच हो जाता है। इस तरह से पहले मैच ही कर लेना है इस तरह से, ठीक है। उसके बाद इसको सटा लेना है बोल्ट को, ताकि ये पत्ती लॉक छटके ना, इसको बिल्कुल सटा लेना है बोल्ट को, नहीं तो अगर हल्का फॉल्स रहेगा तो ये घसक जाएगा, तो फिर लॉक भी ख़राब होगा। ये बस इस तरह से टाइट करते जाएंगे, ठीक है। तो इसके बाद ये दो दूसरा साइड वाला भी, इसे भी सटा लेंगे हल्का सा, और बाकी हाइड्रोलिक सब्जी को ऊपर चढ़ाएंगे तो इसका सेटिंग फिर अच्छे से कर लेंगे। ये कंप्लीट इसका ये देख सकते हैं पूरी तरह से फिटिंग हो गया है। अब इसमें जरा सा भी प्लेइंग नहीं रहेगा, ठीक है। कितना पहले प्लेइंग था ये बिल्कुल एकदम बाल बराबर भी इसमें प्लेइंग नहीं है, ठीक है। बाकी और इसको हाउसिंग को ऊपर असेंबल करेंगे तो इसका और सेटिंग अच्छा से कर लेंगे। उसके बाद हम आप लोगों को दिखाए थे, यही इसका असेंबल था, और इस तरह से इसका असेंबलिंग करना होता है, ठीक है, एक एक पार्ट्स को, जैसे हमने बताया आप लोगों को।
तो इसका हाइड्रोलिक हाउसिंग को हमने ये देख सकते हैं ट्रैक्टर में असेंबल कर लिए हैं पूरी तरह से। और अभी इसका और काम बाकी है, इसका हाइड्रोलिक्स लीवर सेटिंग करना बाकी है, इसका वायरिंग लगाना बाकी है, हाइड्रोलिक्स पाइप कनेक्शन करना बाकी है, अभी काम ड्राइवर सीट कसना बाकी है, अभी काम कुछ है बाकी, ठीक है, लेकिन वो बाद में हम करेंगे। लेकिन जो प्रॉब्लम था जिसके कारण से ट्रैक्टर को हाइड्रोलिक को हम खोले थे, उसका जो पोजीशन हमने पहले दिखाया था आप लोगों को, ठीक है, कि कैसा इसका पोजीशन था हाइड्रोलिक्स आर्म का, तो ये देख सकते हैं। अभी तो हम कंप्लीट कर लिए हैं पूरा, ठीक है, ऊपर में, और ऊपर में करके हम दिखा देते हैं आप लोगों को, इसीलिए ऊपर में हम बोले थे कि दिखाएंगे सेटिंग इसका, तो ये देख सकते हैं अब इसमें बिल्कुल भी प्लेइंग नहीं है, ठीक है। और इसका दोनों साइड का ये बोल्ट, ठीक है, ये दोनों साइड का बोल्ट भी टाइट कर लिए हैं और लॉक भी कर लिए, ठीक है। तो इसका सेटिंग क्या होता है, इसका सेटिंग इतना होना चाहिए कि ये उठाने के बाद अपने आप नीचे नहीं आना चाहिए, ठीक है। इसमें हल्का सा जोड़ लगाना है, यानी कि इसको दबाना है, पुश करना है। हल्का लोड देने के बाद ये आना चाहिए। इसका सेटिंग यही है, जैसे हल्का उठाए और छोड़े और ये बिल्कुल वजन से नीचे आ जाता है, उतना भी फ्री इसको नहीं रखना है, ठीक है। इसको कितना टाइट रखना है कि हल्का सा इस पर पुश करेंगे, दबाव डालेंगे और ये नीचे आना चाहिए, इतना इसको टाइट होना चाहिए। और ज़्यादा फ्री रहेगा अगर इसे ऐसे किए उठाए और इसका हाइड्रोलिक्स आर्म वजन से अपने आप नीचे चल जाएगा, तो इतना फ्री रहेगा तो इसमें क्या होगा, फिर दो चार दस दिन के बाद चलेगा और इसमें प्लेइंग आ जाएगा धीरे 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 धीरे। और प्लेइंग आएगा तो क्या होगा, फिर से हाइड्रोलिक्स आर्म का तीत घिसने लगेगा, सेक्टर शाफ्ट जो चेंज किए हैं उसका तीत भी घिसने लगेगा, तो फिर से इसका बूस भी घिसावट होगा। ज़्यादा प्लेइंग रहेगा तो बूस का घिसावट, हाइड्रोलिक्स आर्म का तीत का घिसावट, सेक्टर शाफ्ट का घिसावट, तो फिर क्या होगा, इस तरह से जैसे पहले था उसी तरह से फिर ये प्लेइंग हो जाएगा, ठीक है। तो ये देख सकते हैं इस तरह से इसको हम अच्छे से सेटिंग कर लिए हैं। और इसमें लोअर लिंक भी लगाना बाकी है, ठीक है। जब लोअर लिंक लगेगा ना तो ये उसका वजन से, लोअर लिंक के वजन से ये बिल्कुल नीचे आ जाएगा, ठीक है। तो इसका ये सेटिंग है। और इसमें जो प्रॉब्लम हुआ था वो प्रॉब्लम हम आप लोग को बताए थे कि ऐसा प्रॉब्लम क्यों आता है। ट्रैक्टर तो चलेगा तो घिसावट होगा, स्वाभाविक है, घिसावट भी होगा, टूट फूट भी होगा, स्पेसर का घिसावट, रिंग का घिसावट, तीत का घिसावट, सारा घिसावट होगा। लेकिन अगर लोअर लिंक रोड पे चलते समय ज़रूरत नहीं है तो अगर नहीं लगा के चले तो ज़्यादा अच्छा है, ठीक है। लोअर लिंक लगाने की वजह से इसका लास्टिंग कम हो जाता है, आयु कम हो जाता है, सर्विस कम देने लगता है, जल्दी खराब हो जाता है, ठीक है। क्योंकि लोअर लिंक हमेशा लगा रहता है और रोड पे ट्रैक्टर चलता है, और रोड पे तो इसका लोअर लिंक का कोई ज़रूरत है नहीं, फजूल का बिना मतलब का लगा हुआ है तो लगा हुआ है, बस कहे तो लापरवाही। तो लापरवाही से क्या होता है कि रोड पे जब ट्रैक्टर जर्क करता रहता है तो ये इस तरह से इस तरह से ये भी जर्क करता है लोअर लिंक के साथ साथ। और जब ये जर्क करते रहेगा तो इसका तो तीथ और स्पेसर और बूस घिसेगा ही, खराब होगा ही, लेकिन इसके साथ साथ इसका जो अंदर में लिंकेज लगा हुआ है, इसके अंदर में बहुत सारा इससे ये हाइड्रोलिक्स आर्म से बहुत सारा लिंकेज जो सेक्टर शाफ्ट है उससे जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो उसमें क्या होता है कि हर समय ये इस तरह से इस तरह से रोड पे जर्क करते हुए चलेगा, तो उसमें अंदर से जो इसका सेक्टर शाफ्ट से लीवर जो लिंकेज बना हुआ है सेंसर का, हाइड्रोलिक्स लीवर का, तो उसमें क्या होगा, घिसावट होगा, लीवर बैंड होगा, लीवर में घिसावट होगा, पिन में घिसावट होगा, उसमें प्लेइंग आएगा, जिसके कारण से इसका हाइड्रोलिक का सारा सेटिंग बिगड़ जाएगा, परफेक्ट काम नहीं करेगा हाइड्रोलिक लीवर। आप हाइड्रोलिक लीवर को जहां से उठाने के लिए प्रयास करेंगे, जिस पोजीशन से उठना चाहिए, अप होना चाहिए, उस पोजीशन के बाद से अप होगा। हाइड्रोलिक लीवर को जहां सेट करेंगे वहां परफेक्ट सेट नहीं हो पाएगा। जब आप परफेक्ट hydraulic लीवर को उठाने का प्रयास करेंगे थोड़ा देर के बाद उठेगा।
ग्राफ्ट लीवर को सेट करेंगे जुताई के समय में, जहाँ सेट करना है वहाँ पे रखेंगे, सेंसर अच्छे से काम नहीं करेगा ए डी डी सी, ठीक है। तो ये सब सारा समस्या आता है जब इसका लीवर में घिसावट हो जाना, टेढ़ापन हो जाना, इसका स्पेशर बूट्स कट जाना, इसमें शाफ्ट में प्लेइंग आना, तो इससे क्या होता है, मिला जुला कर इसका हाइड्रोलिक्स का सेटिंग ही पूरा बिगड़ जाता है। तो हम तो आप लोग को यही कहेंगे कि जब भी अगर रोड पे ट्रैक्टर को चलाएं और ट्रॉली में, और उसमें अगर लोअर लिंक का जरूरत नहीं है, और अगर ऐसा काम में चला रहे हैं जिसमें कभी कभी लोअर लिंक का जरूरत भी पड़ता है तो आप लगा सकते हैं, लेकिन जिसमें बिल्कुल ही लोअर लिंक का जरूरत ही नहीं है, ज़्यादातर तो जरूरत ही नहीं रहता है रोड पे, क्या जरूरत है लोअर लिंक का, एक पट्टी लगा के चलना। तो अगर जरूरत नहीं है तो आप इसको खोल दें। इसको खोलने में ज़्यादा कोई मेहनत नहीं लगता, बस यहाँ से एक लॉक निकालना है स्टे बार का और पिन बाहर निकल जाता है। यहाँ से ये लॉक निकालना है और ये पिन निकल जाता है लोअर लिंक दोनों साइड। तो एक पिन दो पिन निकालना है, ठीक है, दो लॉक निकालना है और आराम से ये दोनों लोअर लिंक को निकाल के रख देना है। और जब रोड का काम खत्म हो जाता है ट्रॉली का, फिर जब खेत में जुताई का समय आता है तो बस पाँच मिनट पाँच मिनट दस मिनट समय लगेगा, उसको लगा देना है, लगा के उसको इम्प्लीमेंट में लगा के काम करना है, ठीक है। तो रोड के लिए भाई अगर ज़्यादा सर्विस लेना है हाइड्रोलिक्स के लास्टिंग के लिए, ऐसा नहीं है कि केवल ये हाइड्रोलिक्स आर्म ही खराब होता है, इससे अंदर के भी जो भी लीवर और लिंकेज है वो भी घिसावट होता है। रेम सिलेंडर से भी ये जुड़ा हुआ रहता है, रेम सिलेंडर आर्म से, तो झटका तो जा रहा है तो सभी जगह जा रहा है, रेम सिलेंडर में भी जा रहा है, हाइड्रोलिक्स लीवर में भी जा रहा है, तो सेटिंग तो पूरा ही बिगड़ जाता है। तो बाद में क्या होता है, ट्रैक्टर खेत में जब जुताई करता है तो अच्छे से परफॉर्मेंस ट्रैक्टर नहीं दे पाता है, जिसके कारण से डीजल खपत बढ़ जाना, ट्रैक्टर का जुताई करने में ट्रैक्टर का इंजन का ओवरलोड हो जाना, बहुत सारा समस्या आने लगता है। इसीलिए आप लोग ये चीज़ को ध्यान दीजिएगा कि जब भी रोड पे चले तो बिना फजूल का लोअर लिंक न लगाएं, उसको खोल दें, तो आपको फजूल खर्च से भी आप लोग बचेंगे। और ये जो हाइड्रोलिक्स का जो सेटिंग है वो आपका सेटिंग बिल्कुल कंपनी जैसा लास्टिंग देते रहेगा, ठीक है। खराब होगा लेकिन जल्दी खराब नहीं होगा, और लोअर लिंक लगा के चलेंगे तो इसका लास्टिंग कम हो जाएगा, जितना चलना चाहिए उतना नहीं चल पाएगा, ठीक है। तो हम इसका जो अभी बचा हुआ काम है वो काम को कर लेंगे। बस आप लोगों को दिखाना था, ये जो हम दिखाया था पहले कि कितना इसमें प्लेइंग था। अभी देखिए एकदम बाल बराबर भी इसमें कहीं से कोई प्लेइंग नहीं है, ये पूरा ट्रैक्टर हिल जा रहा है लेकिन कोई प्लेइंग इसमें नहीं है, ठीक है। तो अभी तो हमें इसका लीवर लगाना है, हाइड्रोलिक्स का ड्राइवर सीट लगाना है और हाइड्रोलिक्स का पाइप कनेक्शन करना है, कुछ वायरिंग भी करना है, ठीक है। तो काम तो हम अभी बाद में करेंगे, लेकिन आप लोग को जो पोजीशन दिखाना था वो पोजीशन को हमने दिखाया। और ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा, और हम उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो को आप लोगों ने लास्ट तक देखा होगा। और चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो एक सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर करें, ताकि हर किसान भाइयों को भी इसकी नॉलेज और जानकारी मिले और इस चैनल पर ट्रैक्टर से संबंधित मैकेनिकल वीडियो मिलता है और आगे भी मिलता रहेगा, ठीक है। तो आज बस इतना ही, मिलते हैं फिर से अगले किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।